हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो आज की रीडिंग जो है हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में कि आपके पार्टनर क्या आपको खोने से डरते हैं, ठीक है। ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक है और आपको पता है कि general reading है, कलेक्टिव है, सो इस बात का ख्याल रखना है आपको। सो मैंने कार्ड्स रखे हैं अपने सामने और देखते हैं, ठीक है, आपके पार्टनर क्या आपको खोने से डरते हैं या नहीं, ठीक है। सो चलो फिर निकालते हैं कार्ड्स, देखते हैं कि क्या वो आपको खोने से डरते हैं या नहीं, ठीक है। सो चलो स्टार्ट करते हैं। सो इसको मैं बाद में देखूंगी, TAROT के द्वारा हम थोड़े टाइम के बाद पहले ये कार्ड से देखेंगे, उसके बाद हम दूसरे कार्ड से देखेंगे, ओके। और जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, दिए गए WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिएगा एंजल्स यूनिवर्स, प्लीज़ गाइड कीजिए। चलो कार्ड्स निकालते हैं। वन, यहाँ पे थ्री कार्ड्स हो चुके हैं मेरे पास। फोर, फोर कार्ड ही निकालेंगे हम, ठीक है। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। पीस, मुझे लगता है कि बहुत शांति प्रिय हैं आपके पार्टनर, ठीक है। बहुत ज़्यादा इनको शांति पसंद होती है, है ना, आपके पार्टनर को। और हो सकता है कि हो आप शांत रहते हो, है ना, आपको शांत रहना पसंद हो, आप ज़्यादा जो है ना किसी से बात करना पसंद नहीं करते होगे, ठीक, ऐसा मुझे जो है महसूस हो रहा है और दिख भी रहा है कार्ड्स में। चलो कार्ड्स निकालते हैं। ये कार्ड मेरे फेवरेट कार्ड्स हैं, <laughs> बहुत अच्छे लगते हैं मुझे। यहाँ पे four cards, okay. Bottom of the deck, truth, सच, है ना। तो मुझे लगता है कि आई थिंक सच बोलना या फिर सच uh, ही आपको पसंद है। झूठ अगर कोई आपसे बोले तो आपको पसंद नहीं होता है, क्योंकि झूठ के ऊपर होता है ना कि हाँ बहुत सारे लोग होते हैं कि झूठ सुनना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। सो आपका नेचर हो सकता है या आपके पार्टनर का नेचर हो सकता है ऐसा कि झूठ बोलना या फिर सुनना बिल्कुल ही पसंद नहीं करते हो, ठीक। चलो और कार्ड्स निकालते हैं, प्लीज़ गाइड कीजिएगा।
सो ये ज़्यादा कार्ड्स हो गए। प्लीज़ गाइड कीजिए। One two three and four, ठीक है, फोर कार्ड्स। इससे भी फोर कार्ड्स निकाले मैंने और बॉटम ऑफ द डेक है एक्सेप्टेंस, ठीक है। सो चलो यहाँ पे ये कार्ड्स हो गए। अब मैं TAROT के द्वारा भी कार्ड निकाल लेती हूँ, उसके बाद हम रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिएगा, प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, सो कार्ड्स देख लेते हैं। कार्ड्स मेरे गिर गए नीचे। <laughs> चलो निकालते हैं कार्ड्स, प्लीज़ गाइड कीजिएगा। Okay, okay, four five cards, ठीक है। बॉटम ऑफ द डेक है फाइव ऑफ पेंटिकल्स। हम्म, क्या खोने से वो डरते हैं आपको? ओके, चलो बारी बारी से मैं सारे कार्ड्स को लगाती हूँ, ठीक है। पहला कार्ड है को क्रिएट, नंबर फोर्टी का कार्ड है। आप लोग नंबर थोड़ा ध्यान में देना क्योंकि नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं। Number thirty eight be fair, to be fair का कार्ड है। ब्लेस्ड का कार्ड है number twenty two, okay, and number है twenty one, clean it up, okay. चलो ठीक है, सो ये भी देख लेते हैं आप। फ्रीडम, सिक्योरिटी, ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग मैं कह रही हूँ ट्रैवलिंग का कार्ड है, सॉरी, फोकस। चलो ठीक है, यहाँ पे आपको सारे के सारे कार्ड्स आई थिंक सही तरीके से दिख रहे हैं। ओके, चलो अब मैं ये कार्ड्स निकालती हूँ। Guilt, bitter sweets, soulmate and, uh, last card है क्रिएशन का कार्ड, ठीक है। Knight of wands, The Emperor, Page of Wands, Four of Wands and last card है मेरे पास टेम्परेंस। ओके, सो ये मैंने कार्ड को रख दिए। आपको सारे के सारे कार्ड्स दिख रहे हैं अच्छे से? चलो ठीक है। सो, बात करते हैं अब कि क्या वो आपको खोने से डरते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो कार्ड है मेरे पास, ठीक है, नंबर <coughs> सॉरी सॉरी सो फोर्टी का कार्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे जो कार्ड है, सबसे पहले तो मुझे कार्ड्स बताते हैं आपके कि आपके जो पार्टनर है और आपका जो रिलेशन है, ठीक है, इसके बीच में देखूं तो आप दोनों का मुझे लगता है कि आ, आपके पार्टनर ने काफ़ी सोच समझ के आपके साथ पहले तो रिश्ता किया था। आपके जो पार्टनर हैं काफ़ी ज़्यादा माइंड से शार्प हैं ये पार्टनर, ठीक है, क्योंकि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, एक तो इनका अग्रेशन है, ठीक है, इनको गुस्सा बड़ा जल्दी आ जाता है, कोई भी छोटी मोटी बात भी होती है ना तो गुस्सा ज़्यादा आ जाता है इनको, ठीक है। और यहाँ पे मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर ने उस टाइम आई थिंक आपकी खूबसूरती को देख करके, ठीक है, जो कार्ड्स बताते हैं कि आपकी खूबसूरती को देख करके आपके पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट हुए, ठीक है, और इसी की वजह से मुझे यहाँ पे आ, दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके जो पार्टनर है, सॉरी थोड़ा बैकग्राउंड में आवाज़ आ रहा होगा कभी कभी, ठीक है। तो यहाँ पे आ, मैं यही देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर ने जो है ना आपके साथ सोच समझ के उस टाइम रिलेशन रखा था, उस टाइम पहले शुरुआत में, ठीक है, और आपने जो है अपने पार्टनर को दिल से चाहा, दिल से आ, उनको रिस्पेक्ट किया, दिल से आ, उनको पाना चाहा, ठीक है, अपने पार्टनर को। लेकिन आपके पार्टनर जो है, तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपने जो है अपने पार्टनर को दिल से चाहा, ठीक है, उनसे अट्रैक्ट हुए कि अरे ये मुझे जो है ना आ, मतलब कि आपको लगा कि हाँ इसके जैसा मुझे प्यार करने वाला कोई और पार्टनर नहीं मिल सकता। यहाँ पे आपकी फीलिंग्स वो आई, ठीक है, इमोशंस आपके जुड़ गए इनसे, धीरे धीरे इनको इनसे जो है आपको काफ़ी ज़्यादा डीपली लव हो गया, ठीक। यहाँ पे मुझे ये दिखता है आप आप दोनों मुझे लगता है कि एक साथ वर्क करते हो या एक साथ जो है आ, बहुत ज़्यादा एक होता है ना कि हाँ अट्रैक्शन फील होता है, काम करते वक्त भी हमारा कनेक्शन किसी और के साथ जुड़ जाता है, तो वो जो है ना कनेक्शन मैं देख पा रही हूँ कि आपका इनसे इमोशनली अटैच हो गए आप, ठीक है।
और उसके बाद से मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर ने हो सकता है आपके साथ जो भी किया हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पे सेपरेशन आया है, ठीक, किसी वजह से, जो भी वजह रही है आपकी, आपका सेपरेशन आया है। और आपका जो मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को, ठीक है, इस बात का गिल्ट भी फील होता है कि उन्होंने आपके साथ सेपरेशन कर लिया, ठीक है, आपको धोखा दे दिया, अपने मतलब के लिए उस टाइम ये आए थे और जब मतलब पूरा होते ही जो है ना ये निकल के कहीं और किसी और के पास चले गए या फिर आ, किसी और के साथ रिलेशनशिप को कंटिन्यू किया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है अब, अब जो है आप जस्टिस चाह रहे हो, ठीक है, आपको चाहिए जस्टिस। यहाँ पे दिखता है कि आपको जो है इस पर्सन के साथ सोलमेट कनेक्शन फील होता था, सोलमेट कनेक्शन फील हुआ और इसके साथ ही मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो कार्ड्स है इसके अनुसार से अभी आप जस्टिस की डिमांड कर रहे हो, ठीक है। आपके पार्टनर आपको खोने से डरते हैं कि नहीं, ये आप जानना तो चाहते ही हो, लेकिन आपके साथ जो इस पर्सन ने किया है, ठीक है, उसको लेकर के आपको लगता है कि ये मेरे साथ बहुत गलत हुआ है, मेरे साथ बिल्कुल भी सही नहीं हुआ है और मुझे जस्टिस चाहिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे टू बी फेयर का कार्ड है तो आपको जस्टिस चाहिए ही चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कार्ड्स में क्लियरली दिख रहा है, ओके। तो यहाँ पे ये भी है और ऐसा भी है, आपके कार्ड्स बताते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, आपको खोने से डरते हैं या नहीं। तो सबसे पहले बता दूं कि देखो, मैंने पहले भी कहा कि इन्होंने सोच समझ के आपके साथ रिलेशन रखा था, तो अब जो है ऐसा नहीं है। उस टाइम इन्होंने सोचा ज़रूर होगा, उन्होंने प्लान ज़रूर किया होगा कि हाँ ये होगा वो होगा और ये खूबसूरती का है ना, आ, बस यूज़ करके एंड then, है ना। तो आ, वो मुझे दिखता है कि नहीं, अब जो है इस पर्सन को ऐसा उन्होंने पहले सोचा था, लेकिन अभी जो है इस पर्सन को आपसे धीरे धीरे हो करके प्यार हो ही गया है, ठीक है, प्यार हो गया है। अब जो है ये आपके लिए एक्सपेक्ट करते हैं, अब आपके लिए जो है ना आपके साथ ये बहुत सारे सपने भी देखते हैं। अब जो है आपके लिए काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत यादें हैं, काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत इनकी बातें हैं, ठीक है, जो अब जो है ये आपके साथ जो है करना चाहते हैं या आपसे मिलना चाहते हैं, आपकी याद बड़ी सताती है इनको, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे नंबर 22 का कार्ड जो कि ब्लेस्ड का कार्ड है, ये पर्सन जो है आपके लिए दुआ तक मांगते हैं, आपके लिए प्रार्थना तक करते हैं, ठीक है। तो कोई किसी के लिए दुआ क्यों करेगा, कोई किसी के लिए प्रार्थना क्यों करेगा, आप ही लोग बताओ, है ना, है ना, समझने वाली बात। तो यहाँ पे वही है कि आपके जो पार्टनर है काफ़ी ज़्यादा आपके बारे में सोच करके और तब इनको समझ में आ रहा है कि नहीं गलत हुआ है, इनको एहसास हो रहा है, गिल्ट का कार्ड है ना, इनको एहसास हो रहा है कि नहीं जो चीज़ें हुई हैं गलत हुई हैं और सरासर गलत हुई हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे यही है कि आपके पार्टनर को एकदम से समझ में आ रहा है कि इन्होंने क्या गलती की है, आपके दिल को तोड़ा, आपको तकलीफ़ दी है ना, तो इनको तकलीफ़ वो समझ में आ रही है। बात करते हैं कि क्या आपको वो खोने से डरते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब डरते हैं क्योंकि पहले तो बिल्कुल भी नहीं डरते थे, लेकिन अब क्या है, अब तो प्यार हो गया है, ठीक है। तो अब क्या है, ये पर्सन आपको खोने से डरते हैं क्योंकि अब जो है देखो यहाँ पे अब जो है ये आपको मनाने की कोशिश भी करने वाले हैं। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि अब ये मनाना चाहते हैं आपको, आप रूठे हो या फिर इन्होंने अपनी गलती की वजह से आपको बहुत बुरा भला कहा है ना, तो उसकी माफ़ी मांग करके ये पर्सन जो है अब आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, आपके साथ ये, ये बैलेंस चाहते हैं, आपके साथ जो है ये अपने वो ईगो, वो अपने एटीट्यूड है ना, उसको ख़त्म करके, ठीक है, ये आपके करीब आना चाहते हैं। यानी कि क्या है, ये आपको खोने से डरते हैं या नहीं, आप समझे। तो खोने का डर, ठीक है, सबसे पहले तो आ, खोने का डर इनको उतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि इनको लगता है, इनको पूरी तरीके से भरोसा है कि आप जो है इनको छोड़ करके नहीं जाओगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो है आपके पर्सन ने कभी आपको कुछ करने के लिए नहीं रोका है, कभी आपके ऊपर वो रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाए हैं कि आप ये नहीं करो, वो नहीं करो, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, है ना। तो वो इस पर्सन ने नहीं किया है, आपको हमेशा ही फ्रीडम दिया है, ठीक है, इस पर्सन ने। और आ, मुझे लगता है कि फ्रीडम अपनी अपनी सबको पसंद होती है। तो यहाँ पे वही है कि आपके पार्टनर को लगता है कि नहीं, मेरे जैसा जो है ना उसको कोई कंफर्टेबल फील करवाएगा भी नहीं, ठीक है, क्योंकि अब जो है मेरा और उसका रिश्ता अब अब कोई ख़त्म नहीं कर सकता है और मैं और वो, ठीक है, कभी एक दूसरे से अलग हो ही नहीं सकते हैं, ठीक। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, ठीक। यहाँ पे जो है ये पर्सन जो है ऐसा भी सोचते हैं कि आप जो है उनके पास बहुत सेफ़ महसूस करते थे, करते हो अभी भी उनके साथ, और ये भी आपके साथ बहुत ही सेफ़ महसूस करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे खोने का डर मुझे नज़र नहीं आ रहा है, ये पर्सन की थिंकिंग ऐसी नहीं है कि आप उनको छोड़ करके चले जाओगे, ठीक है। सो खोने का डर इनको बिल्कुल नहीं है। हाँ, ये पर्सन आपके साथ कंटिन्यू ज़रूर करना चाहते हैं, ठीक, यहाँ पे ये कंटिन्यू करना चाहते हैं। आपको ये नहीं है कि इनका, इनके माइंड में बिल्कुल भी ऐसा वो शब्द नहीं है कि आप इनको जो है डिच करके चले जाओगे, क्योंकि आप लॉयल पर्सन हो, ठीक है। आप, आप आपके पर्सन को ऐसा लगता है, या आप हो भी, ठीक है, आपकी एनर्जी हो सकती है कि हाँ आप बहुत ही लॉयल होगे अपने पर्सन के साथ, ये कदम से कदम मिला करके चलना, है ना, तो वो वाली एनर्जी होगी आपकी, क्योंकि यहाँ पे मुझे लॉयल वाली एनर्जी दिख रही है, ठीक है। तो आपके जो पार्टनर हैं इनके माइंड में कभी ये ख्याल ही नहीं आया है कि आप इनको छोड़ के कहीं और जा सकते हो, क्योंकि आप दोनों ने, मुझे लगता है कि आपने शादी के सपने काफ़ी ज़्यादा देखे थे इस पर्सन के साथ, ठीक है, और आपने अपने पर्सन को प्रपोज़ल तक दिया था, या फिर आपने मन में ही रखा था कि हाँ ये पर्सन मुझे मुझे शादी करेगा करेगा, है ना। तो इस तरीके की एनर्जी दिख रही है। और यहाँ पे क्लियर है कि आपके पार्टनर जो है आपसे प्यार करते हैं, इनको खोने का डर नहीं है, ठीक है। खोने से डरते हैं या नहीं, तो नहीं, ये नहीं डरते हैं। इनके माइंड में वो चीज़ है ही नहीं कि आप आप जो है खो जाओगे या किसी और के साथ चले जाओगे, तो मैं कैसे बता दूँ, है ना। तो यहाँ पे कार्ड यही है कि आपके जो पार्टनर हैं आपसे बहुत प्यार करते हैं और इनके दिमाग में, दिल में ये ख्याल ही नहीं आता है कि आप इनको छोड़ के जाओगे, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है आपकी इस रीडिंग में, ठीक है। सो ओवरऑल देखूँ तो आपके पार्टनर आपकी लाइफ में आना चाहते हैं और आपसे शादी करना चाहते हैं, ठीक है। मैरिज करके, है ना, एक हैप्पी फैमिली लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं आपके साथ। सो, मुझे यहाँ पे क्लियरली यही नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ओवरऑल देखूँ तो ये रही आपकी रीडिंग। सो मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.